चूचू दीबी, सुनो कहानिया वो थी एक सुनेहरी रविवार की दो पहर चूचू को बहुत भूख लगी हुई थी वो खाने का इंतजार कर रही थी मा, मुझे बहुत भूख लगी है क्या मुझे कुछ खाने को मिलेगा प्लीज हाँ चूचू, तुम अभी दिन का खाना खा सकती हो हाँ, सबसियो का सूप मुझे नहीं पीना ये सूप मा तुमें ये सूप जरूर पीना चाहिए चूचू ये स्वादेश्ट है और सबसियों से भरपूर जो तुम्हारे लिए बहुत अच्छी है पर ये तो पालक से भरपूर है और ब्रोकली से भी मुझे तो बस गाजर और आलो ही पसंद है मैं तो सिर्फ गाजर और आलो ही खाती हूँ तुम्हें सारी सबसियां जरूर खानी चाहिए चूचू हर सबसी में अपने खास विटामिन होते हैं जो बढ़ने में मदद करते हैं नहीं, मैं तो बस गाजर और आलो ही खाना चाहती हूँ चूचू के माता पिता उसकी इस बात से बहुत परिशान थे वो चाहते थे कि वो अलग-अलग सबसियां खाए ताकि वो तंदुरुस्त रहे और उसके शरीर का विकास ठीक से हो पाए हमें चूचू को सिखाना चाहिए कि कैसे अलग-अलग सबसियों को खाकर उनका अनन्द लिया जा सकता है क्यों ना हम उसे अपने साथ सबसियों के बजार लेकर जाएं? वहाँ उसे किसान से मिलकर बहुत अच्छा लगेगा और वो सबसियों के बारे में बहुत कुछ जान भी पाएगी ये तो बिल्कुल सही रहेगा उसी दिन चूचू के माता पिता उसे अपने साथ सबसी के बाजार ले गए वहाँ उन्हें एक मिलनसार किसान मिला क्या आग बताएंगे कि गाजर और आलू कहां मिलेंगे? गाजर और आलू साल के इस समय नहीं उगते चूचू उनका मौसम जा चुका है पर ये साल का वो समय है जब हम दूसरी स्वादिष्ट सबजियां गाते हैं जैसे की ब्रॉकली और भिंडी क्यों न तुम्हें ने खा के देखो ये तुम्हें बनाएंगे होशियार और ताकतवर और तभी ब्रॉकली उचाय कर चूचू के पास बात करने गई हाई मैं हूँ ब्रॉकली मैं हूँ बहुत बहुत स्वादेश्ट मैं एक फूल के गुलदस्ते की तरह नहीं लगती मेरे विटामिन से तुम्हें अध्वुत शक्तियां मिलेंगी मेरा स्टॉक होता है बढ़िया और पतला मेरे फूल होते हैं स्वादेश्ट और मुलायम मैं तुम्हें ताकतवर और प्यारा बनाती हूँ मुझे मक्षन डाल कर भुनो तो मैं स्वादेश्ट बन जाती हूँ मुझे सूप में डालोगी तो तुम्हारी बात बहुत अच्छे हो जाएंगे और अगर तुम्हें तेज आखे चाहिए तो मैं तुम्हारा खयाल रखूँगी तुम्हारी बातों से तु लगता है कि तुम बहुत स्वादेश्ट और सिहत मंद हो तुम्हारा धन्यवाद मुझे अपने बारे में बताने के लिए अब मैं तुम्हें खाने में आना कानी बिल्कुल नहीं करूँगी इसके बाद उस किसान ने चूचू को दूसरी सबसी से मिलवाया वो थी भिंडी देखो ये है भिंडी चूचू भिंडी? फिर भिंडी ने भी चूचू से बात करनी शुरू कर दी रारारा मैं हूँ भिंडी मैं हूँ लंबी और है भिंडी मेरा आकार है लंबी उंगली जैसा मुझे लेडिस फिंगर भी कहा जाता है मैं चेहरे की मुहासों को ठीक करती हूँ बस मुझे खाओ और फिर असर देखो मैं भरपूर हूँ विटामिन A, B और C से जैसा कि आप देख सकते हैं मैं बहुत अच्छी हूँ मुझे तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा भिंडी अब से मैं तुम्हें खाने में कभी भी आना कानी नहीं करूँगी बैल्यवाद इसके बाद किसान ने चूचू को बाकी सबजियों से भी मिलवाया चूचू ये हैं पत्ता गोभी ये हैं बैंगन और ये हैं चकुंदर ये हैं मूली ये सब बहुत ही स्वादिष्ट हैं और सेहत मन्द भी तुम दोबारा बाजार जरूरा ना ताकि तुम सबजियों के बारे में और जान सको वाहा ये सब तो बहुत स्वादिष्ट और सेहत मन लग रही है जब घर जाने का समय आया, तब किसान ने चूचू को एक टोकरी भार कर ताजी सबसियां दी ये सबसियां तुम्हारे लिए हैं चूचू, मैं जानता हूँ तुम्हें पसंद आएंगी धन्यवाद किसान अंकर जब चूचू घर वापस आई, तो वो अपने आपको सबसियां खाने से रोप नहीं पाई मा, क्या आप इन सबसियों से मेरे लिए एक सूप बना देंगी? हाँ हाँ चूचू स्वादेश्ट इसके बाद चूचू ने अपने माता पिता से पूछा कि क्या वो सबसियां उगाने में उसकी मदद करेंगे? चलिए हम अपने बगीचे में कुछ सबसियां उगाते हैं ताकि हम हर रोज तासी सबसियां खा सकें उस दिन से लेकर आज तब चूचू हर रोज बहुत शौक से हरे सबजियां खाने लगी स्कॉट्सडेल नाम के शहर में चूचू नाम की एक लड़की रहती थी वो दिल की अच्छी और बहुत दयालू थी लेकिन वो इतनी लापरवाह थी कि अपने स्कूल की चीजें खोद ही रहती थी इससे उसकी मम्मी को परिशानी होती और वो उसके लिए नई चीजें खरीदती एक दिन सोमवार की सुबा उसकी मम्मी उस पर चिलाई चू-चू जरा मेरे पास अपना बैग लेकर आओ हाँ मम्मी ला रही हो लो ये रहा मुझे तो वाश्रूम जाना है मैं आभी आती हूँ उसकी मम्मी ने उसका पेंसल बॉक्स निकाला और देखा कि वो खाली है बहुत हो गया अब इसने अपना बहुत सा सामान को दिया है ये खत्म होना चाहिए अब चू-चू को और ज़ादा जिम्मेदार बनना होगा क्या तुमने अपने हाथ धोए? हाँ बेलकुल मम्मी बहुत अच्छे अच्छा देखो बिटा मैंने अब तक तुम्हें कुछ नहीं कहा मैं बार-बार तुम्हें स्कूल के लिए नया सामान लेकर देती रही वो भी हर एक बार अभी फिर से मैंने तुम्हें दू नई पैंसिल्स लेकर दी और साथ में एक शापनर भी तो अब तुम इन सारी चीज़ों को पूरे हफ़ते संभाल कर रखोगी अगर तुमने इन हे खो दिया तो तुम्हें इस हफ़ते कुछ भी नहीं मिलेगा मेरी बात समझ में आई ना? जी हाँ मैं इन चीज़ों का अच्छा से ध्यान रखोंगी मम्मी बैडिया तुम्हारी स्कूल बस कभी भी आती होगी चलो चलते हैं तो स्कूल में तुम्हारा दिन कैसा रहा? बहुत अच्छा मुझे बहुत मजा आया बहुत अच्छे चलो अब फल खालो फल? अगली बार मुझे ये सुनने को नहीं मिलना चाहिए क्या तुम्हारी पास स्कूल का सारा समान है? चूचू अपनी मम्मी को बस देखती रही पुझे आप नहीं आ रहा जाओ जाकर अपना पैंसिल बॉक्स लाओ चूचू अपने बैग में से अपना पैंसिल बॉक्स लाई और अपनी मम्मी को दे दिया टॉइलिट जाना है अभी आती हूँ चूचू की मम्मी ने पैंसिल बॉक्स खोला और वो फिर से उसे खाली देखकर हैरान रह गई अब बहुत हो गया इसे अपनी जिम्मेदारियों को समझना ही होगा चूचू हो गया क्या बस हो गया मम्मी आती हो जल्दी करो हमें शॉपिंग के लिए देर हो रही है टड़ा मैं आ गई अपने जूते पहनो और कार में बैट जाओ चूचू ने अपने जूते पहने और कार में बैट गई चलो स्टोर पर चलते हैं और कुछ चीज़ें ले आते हैं बिलकुल मम्मी क्या मुझे भी कुछ मिलेगा? एक छोड़ी सी चॉकलेट और कुछ नहीं ये, धन्यवाद चूचू की मम्मी स्टोर पर रुखी चूचू वहाँ घूम रही थी और अपनी चॉकलेट डून रही थी उसकी मम्मी ने पेंसिल्स के कुछ पैकेट कुछ शापनर्स और कुछ चॉकलेट्स ले ली हिर उनकी कार एक छोटे से अनाथाले के पास रुखी चलो चूचू चूचू नीचे उत्री और अपनी मम्मी का हाथ पकड़ कर चलने लगी बच्चू मिसिस चाली हमसे मिलने के लिए आए है चलो सब यहाँ आजाओ सारे बच्चे वहाँ जमा हो गए हलो प्यारे बच्चो हलो मिसिस चाली बच्चों, ये है मेरी बेटी चूचू हलो चूचू ये तुम सब के साथ मिलकर खेलना चाहती है ओ, कितनी प्राई है ये क्या तुम लोग इसे ड्रॉ करना सिखाओगे? हाँ, मिसिस चार्ली एक बच्चा भाग कर गया और पेपर और पैंसल बॉक्स लेकर आया चलो आओ चूचू, ड्रॉ करते हैं बच्चों ने पैंसल बॉक्स चूचू को दे दिया चूचू ने उसे खोला और उसे एक छोटी सी पैंसल मिली साथ में टूटा हुआ एरेजर और एक टूटा हुआ शापन चूचू ने अपनी मम्मी को देखा और उसकी आँखों में आसू आ गए अरे, रो क्यों रहियो? चलो, रोना बन करो चूचू चूचू चुप चाप अपनी मम्मी के पास आई और उनके कानों में कुछ कहा चूचू की मम्म ने पैंसल्स का पैकेट चूचू को दे दिया चूचू, इन पैंसल्स को यहाँ आपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो हाँ, बिल्कुल मम्मी सारे बच्चे खोशी से जूम उठे उन्होंने नई पैंसल्स चीली और ड्रॉकर ना शुरू कर दिया कुछ घंटे बीट गए चूचू, देर हो रही है सबसे गले मिलो मुझे पता है तुम इन्हें याद करोगी चलो फिर किसी और दिन आएंगे यहाँ ठीक है मम्मी चूचू ने उन्हें गले लगा लिया मैं जल्दी ही फिर मिलोंगी चूचू काफी शांत थी तुम्हें क्या हो गया है बेटा चूचू की आखों में आशू आ गए उसने मम्मी से कहा मम्मी वहां मेरे दोस्तों की पास सिर्फ एक ही पेंसिल थी साथ में टूटा हुआ एरेसर और टूटा हुआ शांपना हाँ यही था और यहां में अपनी चीज़े हर राज गुम करते दी हूँ हर एक दिन मैं चीज़ों को लापरवाहे से गुम करती रहती हूँ मैंने इतनी सारी पेंसिल्स और शाफनास गुम कर दिये है अगर मैं ध्यान रखती तो मैं उन्हें अपने दोस्तों के साथ शेयर करती मम्मी हाँ बेटा आज से मैं अपनी स्कूल की चीज़े कभे गुम नहीं करूंगी मुझे मेरी गलती पता चल गई है मम्मी अब मैं जिम्मेदार हो जाऊंगी बहुत अच्छे बेटा मुझे खुशी है तुमें इसका एसास है मम्मी ने चूचू को प्यार से चुमा और उस दिन के बाद से चूचू ने कभी अपने स्कूल की चीज़ें गुम नहीं की वो कोशिश करती थी कि हर हफ़ते अपने दोस्तों के पास जाकर खेले उसके बाद चूचू और उसके दोस्त हमेशा खुश रहने लगे